वो सिकंदर ही दोस्तों कहलाता है। हारी बाजी को जीतना जिसे आता है, यह गाना आपको याद ही होगा। यह दुनिया के विश्वविजेता सिकंदर की सच्चाई है। दुनिया जीतना किसे कहते हैं, यह कोई बस सिकंदर से ही सीखे। ऐसे ही नहीं उसे पूरी दुनिया सिकंदर महान कहती थी। पूरी दुनिया मानो बस उसी के इशारे पर थी। सिकंदर भी युद्ध में जिससे प्रभावित हुआ वह थे भारत के राजा Porus. Sikandar history in Hindi के इस ब्लॉग में आप पढ़ेंगे कैसे की दुनिया फतेह नाम alexander तृतीय उपनाम सिकंदर पिता फिलिप द्वितीय माता ओलिम्पिया सौतेली माता क्लेओप्टेरा पत्नी रोक जाना नाना नियोप्टोलेम्स जन्मदिन 20 जुलाई 356 ईसा पूर्व जन्म स्थान पेला में शौक गणित विज्ञान और दर्शन शास्त्र में रुचि थी। घोड़े का नाम बुसेफेल्स। मृत्यु 13 जून 323 ईसा पूर्व। मृत्यु का कारण मलेरिया। इतिहासकारों के मुताबिक मृत्यु का स्थान बेबीलोन। द ब्लॉग इंक्लूड्स जीवन की शुरुआत ऐसे ली थी। शिक्षा युद्ध कौशल का था माहिर। alexander का सत्ता अधिग्रहण विजय अभियान सिकंदर का भारत पर आक्रमण सिकंदर द्वारा जीती गई लड़ाइयां सिकंदर की मृत्यु। सिकंदर हिस्ट्री इन हिंदी में alexander, जिसे सिकंदर भी कहा जाता था, का जन्म 20 जुलाई 356 ईसा पूर्व में पेला में हुआ था, जो कि प्राचीन नेपोलियन की राजधानी थी। alexander फिलिप द्वितीय का पुत्र था, जो मैकेडोनिया और ओलंपिया के राजा थे और इसके पड़ोसी राज्य एपिरुस की राजकुमारी ओलिम्पिया उनकी मां थी। alexander की एक बहन भी थी। सिकंदर ने अपनी प्रारंभिक शिक्षा अपने रिश्तेदार the stern Leonidas of Epirus से ली थी, जिसे फिलिप ने alexander को गणित, घुड़सवारी और धनुर्विद्या सिखाने के लिए नियुक्त किया था। सिकंदर के नए शिक्षक लाइसिमेक्स थे, जिन्होंने उसे युद्ध की शिक्षा दीक्षा दी। जब वह तेरह वर्ष का हुआ, तब फिलिप ने सिकंदर के लिए एक निजी शिक्षक एरिस्टोटल की नियुक्ति की। एरिस्टोटल को भारत में अरस्तु कहा जाता है। अगले तीन वर्षों तक अरस्तु ने सिकंदर को साहित्य की शिक्षा दी और वाक्पटुता भी सिखाई। सिकंदर हिस्ट्री इन हिंदी में सिकंदर कम उम्र से ही बहुत धुरंधर था। हिस्ट्री इन हिंदी में 12 वर्ष की उम्र में सिकंदर ने घुड़सवारी बहुत अच्छे से सीख ली थी और ये उन्होंने अपने पिता को तब दिखाई जब सिकंदर ने एक प्रशिक्षित घोड़े ब्यूसेफेलास को डोट काबू में किया, जिस पर और कोई नियंत्रण नहीं कर पा रहा था। पहले तो वह घोड़ा सिकंदर के काबू से बाहर रहा, लेकिन अंत में सिकंदर ने उस पर काबू पा लिया। सिकंदर के पिता को उस पे गर्व हुआ था।
उसके बाद सिकंदर ने अपने जीवन के कई युद्धों में बुसेफेल्स की सवारी की और अंत तक वो घोड़ा उनके साथ ही रहा। 340 ईसा पूर्व में जब सिकंदर जब 16 वर्ष का था तो उसके कौशल को देख उसे मैकेडोनिया राज्य पर अपनी जगह शासन करने के लिए छोड़ दिया था। जैसे जैसे मैकेडोनियन आर्मी ने थ्रेस में आगे बढ़ना शुरू किया, मेडी की थ्रेशियन जनजाति ने मैकेडोनिया के उत्तर पूर्व सीमा पर विद्रोह कर दिया, जिससे देश के लिए खतरा बढ़ गया। सिकंदर ने सेना इकट्ठी की और इसका इस्तेमाल विद्रोहियों के सामने शुरू किया और तेजी से कार्रवाई करते हुए मेडी जनजाति को हरा दिया और इनके किले पर कब्जा कर लिया और इसका नाम उसने खुद के नाम पर एलेक्जेंड्रोपोलिस रखा। दो वर्ष बाद 338 ईसा पूर्व में फिलिप ने मैकेडोनियन आर्मी के ग्रीस में घुसपैठ करने पर अपने बेटे को आर्मी में सीनियर जनरल की पोस्ट दे दी। इस युद्ध में ग्रीक की करारी हार हुई और इससे सिकंदर का नाम पूरे विश्व में होने लगा। 336 ईसा पूर्व में सिकंदर की बहन ने मोलोसियन के राजा से शादी की। इसी दौरान एक महोत्सव में पौसानियास ने राजा फिलिप द्वितीय की हत्या कर दी। अपने पिता की मृत्यु के समय सिकंदर 19 वर्ष का था और उसमें सत्ता हासिल करने का जोश और जुनून चरम पर था। उसने मैकेडोनियन आर्मी के शस्यागार के साथ जनरल और फौज को इकट्ठा किया, जिनमें वो सेना भी शामिल थी जो केरोनिया से लड़ी थी। सेना ने सिकंदर को सामंती राजा घोषित किया और उसकी राजवंश के अन्य वारिसों की हत्या करने में मदद की। ओलिंपिया ने भी अपने पुत्र की इसमें मदद की। उसने फिलिप और क्लेओप्टेरा की पुत्री को मार दिया और क्लेओप्टेरा को डोट आत्महत्या करने के लिए मजबूर कर दिया। सिकंदर के मैकेडोनिया के सामंती राजा होने के कारण उसे कोरिंथियन लीग पर नियंत्रण ही नहीं मिला, बल्कि ग्रीस के दक्षिणी राज्यों ने फिलिप द्वितीय की मृत्यु का जश्न मनाना भी शुरू कर दिया और उन्होंने विभाजित और स्वतंत्र अभिव्यक्ति शुरू की। सिकंदर हिस्ट्री इन हिंदी में सिकंदर के सत्ता में आते ही उसने पूरी दुनिया में अपना दबदबा कायम कर लिया था। विजय अभियान सिकंदर जब अपने उत्तरी अभियान को खत्म करने के करीब था, तब उसे यह खबर मिली कि ग्रीक राज्य के शहर थेबेस ने मैकेडोनियन फौज को अपने किले से भगा दिया है। अन्य शहरों के विद्रोह के डर से सिकंदर ने अपनी सेना के साथ दक्षिण का रुख किया। इन सब घटनाक्रमों के दौरान ही सिकंदर के जनरल पर्नियन ने एशिया की तरफ अपना मार्ग बना लिया है।
alexander और उसकी सेना थेबेस में इस तरह से पहुंची कि वहां की सेना को आत्मरक्षा तक का मौका नहीं मिला। वही सिकंदर से एथेंस के साथ ग्रीक के अन्य शहर भी उसके साथ संधि करने को तैयार हो गए। 334 ईसा पूर्व में सिकंदर ने एशियाई अभियान के लिए नौकायन शुरू किया और उस वर्ष की वसंत में ट्रॉय में पहुंचा। सिकंदर ने ग्रेंसियस नदी के पास पर्शियन राजा डारियस तृतीय की सेना का सामना किया, उन्हें बुरी तरह से पराजित किया। 333 ईसा पूर्व की गर्मियों में सिकंदर की सेना और डारियस की सेना के मध्य एक बार फिर से युद्ध हुआ। हालांकि सिकंदर की सेना में ज्यादा सैनिक होने के कारण उसकी फिर से एक तरफा जीत हुई और सिकंदर ने खुद को पर्शिया का राजा घोषित कर दिया। 336 ईसा पूर्व में सिकंदर की बहन ने मोलोसियन के राजा से शादी की। इसी दौरान एक महोत्सव में पौसानियास ने राजा फिलिप द्वितीय की हत्या कर दी। अपने पिता की मृत्यु के समय सिकंदर 19 वर्ष का था और उसमें सत्ता हासिल करने का जोश और जुनून चरम पर था। उसने मैकेडोनियन आर्मी के शस्यागार के साथ जनरल और फौज को इकट्ठा किया, जिनमें वो सेना भी शामिल थी जो केरोनिया से लड़ी थी। सेना ने सिकंदर को सामंती राजा घोषित किया और उसकी राजवंश के अन्य वारिसों की हत्या करने में मदद की। ओलिम्पिया ने भी अपने पुत्र की इसमें मदद की। उसने फिलिप और क्लेओप्टेरा की पुत्री को मार दिया और क्लेओप्टेरा को आत्महत्या करने के लिए मजबूर कर दिया। सिकंदर के मैकेडोनिया के सामंती राजा होने के कारण उसे कोरिंथियन लीग पर नियंत्रण ही नहीं मिला, बल्कि ग्रीस के दक्षिणी राज्यों ने फिलिप द्वितीय की मृत्यु का जश्न मनाना भी शुरू कर दिया और उन्होंने विभाजित और स्वतंत्र अभिव्यक्ति शुरू की। सिकंदर हिस्ट्री इन हिंदी में सिकंदर के सत्ता में आते ही उसने पूरी दुनिया में अपना दबदबा कायम कर लिया था। विजय अभियान सिकंदर जब अपने उत्तरी अभियान को खत्म करने के करीब था, तब उसे यह खबर मिली कि ग्रीक राज्य के शहर थेबेस ने मैकेडोनियन फौज को अपने किले से भगा दिया है। अन्य शहरों के विद्रोह के डर से सिकंदर ने अपनी सेना के साथ दक्षिण का रुख किया। इन सब घटनाक्रमों के दौरान ही सिकंदर के जनरल पर्नियन ने एशिया की तरफ अपना मार्ग बना लिया है। alexander और उसकी सेना थेबेस में इस तरह से पहुंची कि वहां की सेना को आत्मरक्षा तक का मौका नहीं मिला। भी सिकंदर से एथेंस के साथ ग्रीक के अन्य शहर भी उसके साथ संधि करने को तैयार हो गए। 334 ईसा पूर्व में सिकंदर ने एशियाई अभियान के लिए नौकायन शुरू किया और उस वर्ष की वसंत में ट्रॉय में पहुंचा। सिकंदर ने ग्रेंसियस नदी के पास पर्शियन राजा डारियस तृतीय की सेना का सामना किया, उन्हें बुरी तरह से पराजित किया। 333 ईसा पूर्व की गर्मियों में सिकंदर की सेना और डारियस की सेना के मध्य एक बार फिर से युद्ध हुआ। हालांकि सिकंदर की सेना में ज्यादा सैनिक होने के कारण उसकी फिर से एक तरफा जीत हुई और सिकंदर ने खुद को पर्शिया का राजा घोषित कर दिया। 328 ईसा पूर्व में सिकंदर भारत में पोरस की सेना से भिड़ा। दोनों की सेना में भयंकर युद्ध हुआ। सिकंदर की सेना ने अपना पूरा जोर लगा दिया था। आखिर में सिकंदर की जीत हुई। सिकंदर पोरस के पराक्रम से बहुत प्रभावित हुआ और उसे वापस राजा बना दिया। सिकंदर ने सिंधु के पूर्व की तरफ बढ़ने की कोशिश की, लेकिन उसकी सेना ने आगे बढ़ने से मना कर दिया और वापस लौटने को कहा। 325 ईसा पूर्व में सिकंदर ने ठीक होने के बाद अपनी सेना के साथ उत्तर की तरफ पर्शियन खाड़ी के सहारे का रुख किया। उस समय बहुत से लोग बीमार पड़ गए, कुछ चोटिल हो गए तो कुछ की मृत्यु हो गई। अपने नेतृत्व और प्रभाव को बनाए रखने के लिए उसने पर्शिया के प्रबुद्ध लोगों को मैकेडोनिया के प्रबुद्ध लोगों से मिलाने का सोचा, जिससे एक शासक वर्ग बनाया जा सके। इसी क्रम में उसने सुसा में उसने मैकेडोनिया के बहुत से लोगों को पर्शिया की राजकुमारियों से शादी करवाई। सिकंदर ने जब दस हजार की संख्या पर्शियन सैनिक अपनी सेना में नियुक्त कर लिए तो उसने बहुत से मैकेडोनियन सैनिकों को डोट निकाल दिया। इस कारण सेना का बहुत बड़ा हिस्सा उससे खफा हो गया और उन्होंने पर्शियन संस्कृति को अपनाने से भी मना कर दिया। सिकंदर ने तब तेरह पर्शियन सेना नायकों को मरवाकर मैकेडोनियन सैनिकों का क्रोध शांत किया। इस तरह सुसा में पर्शिया और मैकेडोनिया के मध्य संबंधों को मधुर बनाने के लिए किया जाने वाला आयोजन सफल नहीं हो सका। सिकंदर हिस्ट्री इन हिंदी में सिकंदर की टक्कर के राजा सिर्फ पोरस ही थे, जिन्होंने सिकंदर को अपनी हार सामने याद दिला थी। सिकंदर द्वारा जीती गई लड़ाइयाँ। सिकंदर द्वारा जीती गई लड़ाइयाँ इस प्रकार हैं। वर्ष किसको हराया? जीत 2 अगस्त 338 बीसी थेबन्स, अथीनियंस और अन्य ग्रीक शहर एक शून्य तीन तीन पाँच बीसी गेटी, थ्रेशियंस दो शून्य तीन तीन पाँच बीसी लिरियंस तीन शून्य तीन तीन पाँच बीसी थेबन्स चार शून्य तीन तीन चार बीसी अकेमनिड एम्पायर पाँच शून्य तीन तीन चार बीसी अकेमनिड एम्पायर माइल्सियंस छः शून्य तीन तीन चार बीसी अकेमनिड एम्पायर सात शून्य तीन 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 बीसी अकेमनिड एम्पायर आठ शून्य तीन तीन दो बीसी अकेमनिड एम्पायर।
टिरियंस नौ शून्य तीन तीन दो बीसी अकेमनिड एम्पायर दस शून्य तीन तीन एक बीसी अकेमनिड एम्पायर ग्यारह शून्य तीन तीन एक बीसी अक्सियंस बारह शून्य तीन तीन शून्य बीसी अकेमनिड एम्पायर तेरह शून्य तीन दो नौ बीसी सोग्डियंस चौदह शून्य तीन दो नौ बीसी साइथियंस पंद्रह शून्य तीन दो सात बीसी सोग्डियंस सोलह शून्य तीन दो सात 326 BC Aspasians सत्रह शून्य तीन दो छः B C A V A K A one eight zero three two six B C Porus उन्नीस शून्य तीन दो छः तीन सौ पच्चीस बी सी मल्ली बीस शून्य। सिकंदर की मृत्यु। कुछ इतिहासकारों का मानना है कि सिकंदर की मृत्यु तेरह जून तीन सौ तेईस बीसी में मलेरिया रोग के कारण बेबीलोन में हुई थी। उस समय सिकंदर की उम्र मात्र बत्तीस वर्ष थी। सिकंदर हिस्ट्री इन हिंदी की कहानी उनकी मृत्यु तक ही नहीं रुकी, बल्कि इसने पूरी दुनिया को उनकी कहानी सुनाई। इतिहासकारों का मानना है कि जब सिकंदर से पूछा गया था कि उसके मरने के बाद किसको उसकी गद्दी दी जाए, तो उसने कहा था कि जो सबसे शक्तिशाली योद्धा है उसे मेरी गद्दी दी जा। सिकंदर का धर्म क्या था? alexander में पारंपरिक पारंपरिक ग्रीक ओलंपियन मान्यताओं, जो हमें बहुत कुछ नहीं बताती है, क्योंकि ग्रीक धर्म बहुत व्यवस्थित या केंद्रीकृत नहीं था। हालांकि वह खुद को कुछ महत्व का धार्मिक व्यक्ति था। सिकंदर की मृत्यु कैसे हुई? कुछ इतिहासकारों का मानना है कि सिकंदर की मृत्यु तेरह जून तीन सौ तेईस बीसी में मलेरिया रोग के कारण बेबीलोन में हुई थी। सिकंदर भारत कब आया? सिकंदर भारत में तीन सौ अट्ठाईस ईसा पूर्व में आया था। हमेशा आशा है सिकंदर हिस्ट्री इन हिंदी का यह ब्लॉग सिकंदर को जानने और उसकी विजय गाथा को डोट समझने का अवसर देगा। इतिहास के अन्य ब्लॉग्स पढ़ने के लिए बने रहिए लेवरेज एड्यू के साथ। शेयर दिस आर्टिकल, प्रतिक्रिया दे। Your contact details will not be published. Required fields are marked submit. How could you mention as a malaria diseases in the story? three thirty two BC Achaemenid Empire, Tyrians नौ शून्य तीन तीन दो BC Achaemenid Empire दस शून्य तीन तीन एक BC Achaemenid Empire ग्यारह शून्य तीन तीन एक BC Axians बारह शून्य।